जनता आपको जो देख रही है, क्यों आपको वोट करेगी और आप उनसे क्या कहेंगे?
कोई भी नहीं चाहता है कि हम अपना जल जंगल जमीन को बेच करके या फिर हम अपना जल जंगल जमीन को दूसरे को सौंप करके हम किसी के आगे भिखारी बने। तो अब बड़कागांव में जो चुनाव वही जीतेगा जो विस्थापन पे बात करेगा। जहाँ पे लोग नहीं जानते हैं मुझे, जहाँ तक मैं नहीं पहुँच पाया हूँ वहाँ के भी मेरे पास फोन आता है कि आप जो कर रहे हैं आप पीछे मत हटिएगा, हम जनता आपके साथ में हैं, हम लोग को पैसा नहीं चाहिए, हम लोग केवल आपके जैसे ईमानदार नेता चाहिए।
चुनाव इतना महंगा हो गया है, कैसे सरवाइव कर पाइएगा?
साढ़े चार साल लोग आराम करते हैं, हमारे जो चुने हुए प्रतिनिधि होते हैं, और छः महीना जो है पूरा मार्केट में पैसा फेंकले चलते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वोट सब बल्ला छाप में करेगा, बैट छाप में करेगा।
एक नौजवान जो अपने काम में व्यस्त रहता है, कभी लाइमलाइट में नहीं आता है, कभी किसी ने देखा नहीं, और एक अचानक चुनावी मैदान में कूद जाता है और कहता है कि हम चुनाव लड़ेंगे, हम बड़े-बड़े दिग्गजों को हराने का दमखम रखते हैं।
जब मैं जेपीएससी का मैं इंटरव्यू दे चुका था और जब वहाँ मंत्री का पीए का फ़ोन आता है कि आप 20 लाख रुपया पैसा दीजिए और जेपीएससी का ये बीडीओ का सीईओ का नौकरी लीजिए, तो मैंने उसको एक ही शब्द बोला था कि आ, मैं 20 लाख रुपया जो मेरे पास रहेगा उससे मैं बिजनेस करूँगा और मैं खुद नेता बनूंगा।
तो आप एक विधायक जीत के इसको कैसे दूर कीजिएगा? किस मुद्दे पे चुनाव लड़ रहे हैं अभी फिलहाल?
जो भी कंपनी खुल चुके हैं barkagaon vidhansabha के अंतर्गत में, उसमें स्थानीय को अट्ठासी पचासी परसेंट कम से कम रोजगार दिलाएंगे। अगर जनता का इच्छा नहीं है कंपनी को जमीन देना तो वो जमीन को छीन नहीं सकता है। केंद्र के सरकार हो या राज्य के सरकार हो, उन लोगों का एकमात्र उद्देश्य होता है कि किस प्रकार से हम सत्ता में बने हुए रहें। कमीशन खोरी है उसे समाप्त करना है। क्योंकि अभी
वो तो आप अभी भी कर सकते हैं, बिना विधायक रहे बने भी किया जा सकता
कमीशन लेने वाले विधायक होते हैं, बीडीओ होते हैं, सीओ होते हैं, दरोगा होते हैं, कर्मचारी होते हैं, तो ये सारा जो काम है वो सब प्रतिशत काम होना चाहिए।
है। आप तो पूरे सिस्टम को चैलेंज कर रहे हैं। फिर
अगर हम अपना घर में ही ठीक नहीं कर पा रहे हैं आ, तो हमको झारखंड और फिर पूरा लोकसभा सोचने का कोई अधिकार नहीं है। क्योंकि हमारे पास बिल्डिंग है, हमारे पास टीचर हैं, उसमें क्या क्या कमी है उस कमी को दूर करके नोट करके जो जांच कमेटी होगा वो देगा और उसमें हम कुछ धन लगा करके और उसको बेटर कर देंगे, अच्छा कर देंगे, उसका रंग पेंट कर देंगे।
लोग पूछेंगे कि पहले विकास जी कहाँ पढ़ाते हैं अपने बच्चे को। एक तरफ स्थानीय विधायक कह रही हैं कि हॉस्पिटल्स ऐसे हैं जहाँ पे नॉर्मल इलाज हो सकता है, और एक तरफ आप कह रहे हैं कि अभी कुछ भी व्यवस्थाएं नहीं है।
चाहिए केवल शिलान्यास से होने से और केवल पेपर में होने से नहीं, वो जमीन पे दिखना भी चाहिए। कि अभी अगर किसी व्यक्ति का बीमार होता है, उसका पैसा ना हो इलाज करने के लिए, तो वही बोलता है कि हमको जमीन बेचना पड़ेगा। और जिसके पास जमीन नहीं हो वो भगवान भरोसे रहता है, बोलता है कि भगवान ही बचाएगा, नहीं तो फिर हम स्वर्गवासी हो जाएंगे। निःशुल्क
राशन दिया जा रहा है निःशुल्क, बिजली अभी फ्री बांटी जा रही है 200 यूनिट, और क्या चाहिए?
क्या एक व्यक्ति केवल एक दिन के लिए पाँच रुपया लायक ही है? जिस प्रकार से यहाँ पे कंपनी के जिधर अधिकारी लोग रहते हैं और जिस प्रकार से उन लोग का बिजली रहता है, उस टाइप के बिजली और सड़क हर जनता को मिलना चाहिए।
तो अभी तो उद्घाटन किया गया जो 24 घंटे बिजली रहने का दावा किया जा रहा है।
जो दस फॉर्चूनर से आता है वो विधायक हमको नहीं चाहिए, क्योंकि उन लोग के मन में ये चीज़ आ चुका है कि अगर दस फॉर्चूनर से कोई आता है तो वो हमसे या लूट चुका होगा या तो फिर बाद में लूटेगा।
इन तीनों के सामने अपने आप को आप कहाँ देखते हैं? क्या इन तीनों के सामने आप अपने आप को टक्कर दे पाएंगे इनको?
लोग उसको देखना पसंद नहीं करते हैं जो कंपनी के स-, जो कंपनी के साठ गांठ से प्रत्याशी लोग चल रहे हैं।
किसको? आप ये आरोप लगा रहे हैं कि तीनों ही कंपनी से साठगांठ करके चलते हैं?
मैं आपको हम बताता हूं कि मैं जीवन में कभी भी किसी दूसरा के धरती पे चुनाव नहीं लड़ने जाऊंगा। अभी विपक्ष लोग पे छापा पड़ रहा है, सौ अरबों खरबों रुपया निकल रहा है। जिस दिन सत्ता पक्ष के, अ, में छापा पड़ेगा उस दिन तो हमको लगता है भारत के जितने नोट गिनने वाले मशीन है वो सब मशीन फेल हो जाएगा। अगर वर्तमान विधायक अगर यदि काम किए होंगे जनता के लिए तो लोग उनको वोट करेगा, और अगर नहीं किए होंगे तो जनता मुझे वोट करेगा।
जोहार, नमस्कार, मेरा नाम है अमित और आप देखना शुरू कर चुके हैं the Panchayat News. मेरे फ्रेम में एक शख्स दिखाई देते होंगे, राष्ट्रीय समानता दल ने उनको अपना उम्मीदवार बनाया है बड़कागांव विधानसभा क्षेत्र से। युवा हैं, तेज तर्रार हैं, घूम घूम कर लोगों से आशीर्वाद ले रहे हैं। Vikash Mahto नाम है इनका। विकास जी, सबसे पहले तो आपको झारखंडी जोहार।
सबको जोहार सर।
क्या कहेंगे, घूम घूम कर आशीर्वाद तो ले रहे हैं, लेकिन क्या वो आशीर्वाद ईवीएम में मिलेगा?
सर, अ, मैं सोच रहा हूं कि अगर यदि ईमानदार लोग प्रयास नहीं करते हैं तो बेईमान लोग को शासन चलता रहेगा। और किस प्रकार से भ्रष्टाचारी कमीशन खोरी फैला हुआ है ये हम लोग जान रहे हैं। और हम युवा को स्टेप लेना चाहिए और अपना ईमानदारी का परिचय देना चाहिए, क्योंकि कोई भी व्यक्ति होते हैं तुरंत पहचान नहीं बनते हैं। और हम लोग जिस लोअर मिडिल क्लास से आते हैं हम लोग पैसा के बल पर भी अपना पहचान नहीं बना सकते हैं। इसीलिए हम लोग पास एकमात्र ऑप्शन है कि हम लोगों से घूम करके बात करें, उन लोग को मनसा जाने कि उन लोग क्या तकलीफ है, क्या समस्या है, और उन लोग खुल करके बातें करते हैं तो बड़ा सुकून मिलता है।
लेकिन घूम घूम कर आप लोगों से अपना आशीर्वाद तो ले रहे हैं, लेकिन समस्याएं क्या निकल के आ रही हैं, लोग क्या अपनी समस्याएं बता रहे हैं?
अगर सर हम अभी देखें तो समाज के यहाँ पे जितने भी सारे लोग हैं लगभग हर कोई किसी न किसी रूप में पीड़ित है। और यहाँ पे अभी बड़कागांव का जिस प्रकार से क्षेत्र और माहौल यहाँ पे बना हुआ है, यहाँ पे अ, अमीर प्रत्याशी वाइस वर्सेस गरीब प्रत्याशी का बीच में लड़ाई हो रहा है। और इस दौरान में हम जान रहे हैं कि जो मुख्य, अ, बड़े-बड़े पार्टियां से जो प्रत्याशी लोग हैं सब कंपनी के साठ-गांठ से चलते हैं, और यहाँ जनता जो है कंपनी से नाराज़ है, क्योंकि विस्थापन का जो लाभ है उन लोग को नहीं मिल पाता है। और वही लाभ हम दिलाना चाहते हैं, क्योंकि <clears throat> कोई भी नहीं चाहता है कि हम अपना जल जंगल जमीन को बेच करके या फिर हम अपना जल जंगल जमीन को दूसरे को सौंप करके हम किसी के आगे भिखारी बने। तो अब बड़कागांव में जो चुनाव वही जीतेगा जो विस्थापन पे बात करेगा, जो कंपनी से साठ-गांठ नहीं रखेगा, चुनाव जीतेगा। और मैं बता दूं अपने बारे में कि मेरा ना कोई प्रत्याशी से साठ-गांठ है, ना कोई कंपनी से साठ-गांठ है। जो भी मैं कर रहा हूं अपने दम पे, और इसलिए जनता मुझे चुनेगी, क्योंकि जानते हैं कि विकास जो है अपना ईमानदारी से मेहनत कर रहा है और इस ईमानदारी का मुझे परिणाम मिलेगा चूँकि लोग मुझे क्षेत्र में बहुत आशीर्वाद दे रहे हैं, खुल के आशीर्वाद दे रहे हैं। जहाँ पे लोग नहीं जानते हैं मुझे, जहाँ तक मैं नहीं पहुँच पाया हूँ, वहाँ के भी मेरे पास फ़ोन आता है कि आप जो कर रहे हैं आप पीछे मत हटिएगा, हम जनता आपके साथ में हैं, हम लोग को पैसा नहीं चाहिए, हम लोग केवल आपके जैसे ईमानदार नेता चाहिए जो साढ़े छः लाख जनता का भला कर सके। अट्ठासी पंचायत, साढ़े तीन सौ गाँव जितने आते हैं, इतना सारे लोग को खुश रख के बस वैसा नेता चाहिए। इस टाइप से लोगों को आशीर्वाद आशीर्वाद मिल रहा है मुझे।
चुनाव इतना महंगा हो गया है, कैसे सरवाइव कर पाइएगा?
सर मैं मानता हूं कि चुनाव महंगा हो गया है और अभी यहाँ पे जो भी चुनावी खर्च हो रहे हैं मेरे पास में, जनता के आशीर्वाद जो मिल रहा है, जो चंदा चिट्ठा मिल रहा है उससे मैं कर रहा हूँ, और जो मेरे पास अपना पैसा है उसको खर्च कर रहा हूँ। हाँ, मैं मानता हूँ कि मैं औरों प्रत्याशी के जैसा पानी जैसा पैसा मैं नहीं बहा रहा हूँ, लेकिन जो भी है मेरा ईमानदारी के वो लोग देख रहे हैं। चुनाव महंगा किया गया है, ये सब केवल चुनावी एजेंडा है। चूँकि प्रत्याशी अगर दी पाँच साल पूरा काम करे तो मुझे नहीं लगता है कि उसको कोई पैसा दे करके किसी से वोट मांगना पड़ेगा। लेकिन साढ़े चार साल लोग आराम करते हैं, हमारे जो चुने हुए प्रतिनिधि होते हैं, और छः महीना जो है पूरा मार्केट में पैसा फेंकले चलते हैं कि हम चुनाव निकाल लेंगे। लेकिन जनता इस बार उन लोगों को मुंहतोड़ जवाब देगा, क्योंकि पैसा हराम के होते हैं तो लोग खाएगा ही, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वोट सब बल्ला छाप में करेगा, बैट छाप में करेगा।
लेकिन एक चीज़ नहीं समझ में आ रहा है, एक नौजवान जो अपने काम में व्यस्त रहता है, कभी लाइमलाइट में नहीं आता है, कभी किसी ने देखा नहीं, और एक अचानक चुनावी मैदान में कूद जाता है और कहता है कि हम चुनाव लड़ेंगे, हम बड़े-बड़े दिग्गजों को हराने का दमखम रखते हैं। कई कब एक ख्याल आया कि राजनीतिक जीवन में, राजनीति में उतरना चाहिए?
सर आ, मैं बता दे रहा हूं कि आ, हमने चुनाव में अभी तुरंत नहीं आया है, लगभग ढाई साल से मैं अपना क्षेत्र को विजिट कर रहा हूं, अपना पंचायत कहाँ तक मेरा सीमाना है, कहाँ मेरा गांव है, लोग क्या चाहते हैं, ये मैं सारा कुछ जानने के प्रयास कर रहा हूं और सारा कुछ मैं नोट कर रहा हूं। तो हम इसमें तुरंत नहीं आए हैं इतना।
नहीं, मतलब ढाई साल में आए, उससे पहले तो कभी आप चुनाव लड़ने की मतलब सोचा होगा कि कभी चुनाव लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे?
ये सर मेरा ख्याल मन में आया जब मैं जेपीएससी का मैं इंटरव्यू दे चुका था और जब वहाँ मंत्री का पीए का फ़ोन आता है कि आप 20 लाख रुपया पैसा दीजिए और जेपीएससी का ये बीडीओ का सीईओ का नौकरी लीजिए, तो मैंने उसको एक ही शब्द बोला था कि आ, मैं 20 लाख रुपया जो मेरे पास रहेगा उससे मैं बिजनेस करूंगा और मैं खुद नेता बनूंगा। और उस दिन से मेरे दिमाग में आया कि हमारे युवा जो हैं संघर्ष कर रहे हैं आ, बहुत ज़्यादा, लेकिन गलत करप्ट सिस्टम होने की वजह से आ, नौकरी को और छीन के चला जाता है पैसा के बदौलत से। तो उस समय से मेरे मन में ख्याल आया कि मैं एक नेता बन करके और जो युवा जो संघर्ष कर रहे हैं, जो मेहनती हैं, वैसे लोग को समाज में सेवा करने के लिए वो आईपीएस हो गया, बीडीओ हो गया, सीईओ हो गया, किसी भी रूप में सेवा करें। चूँकि ईमानदार लोग को बहुत जरूरी है। करप्शन करप्ट चरम सीमा पे है, कमीशन खोरी चरम सीमा पे है, इसे समाप्त करना है।
तो आप एक विधायक जीत के इसको कैसे दूर कीजिएगा?
आ, सर मैं barkagaon vidhansabha से एक मैसेज दूंगा, चूँकि आप लोग भी भली भांति जानते हैं कि विधायक एक प्रखंड में या फिर एक विधानसभा में काम करने के लिए विधायक के साथ में बीडीओ होते हैं, सीईओ होते हैं। अगर इन सब के बीच में अगर एक ईमानदार विधायक आता है तो मुझे लगता है कि सिस्टम को परिवर्तन किया जा सकता है।
चूँकि मुखिया अगर यदि करप्ट ना हो और अगर मुखिया अगर किसी से रिश्वत ना लेता हो, कमीशन ना लेता हो, तो मुझे नहीं लगता है कि उनके जो निम्न वर्ग के अधिकारी होते हैं या फिर उनके जो सबऑर्डिनेट होते हैं उन लोग किसी में रिश्वत लेने और कमीशन खोरी का हिम्मत होगा।
किस मुद्दे पे चुनाव लड़ रहे हैं अभी फिलहाल?
मेरा पहला मुद्दा है सर कि आ, हम यहाँ पे जो भी कंपनी खुल चुके हैं barkagaon vidhansabha के अंतर्गत में, उसमें स्थानीय को अट्ठासी पचासी परसेंट कम से कम रोजगार दिलाएंगे, क्योंकि हमारे युवा बेरोजगार हैं। और वो
तो सरकार तो कहती है कि पचहत्तर परसेंट दिला रहे हैं,
लेकिन सर वो कागजों में है। वास्तविक हमारे अगर आता तो हमारे जो अभी युवा हैं वो ड्रग्स का, ब्राउन शुगर का आदि होते जा रहे हैं। अगर हम उनको काम में व्यस्त कर देंगे तो इन कामों में ये सब नहीं, गलत आदत उन लोग को आएगा और व्यस्त रहेंगे और अपना जीवन अच्छा बनाएंगे। ये हमको उतारना, चूँकि अगर ऐसा होता तो हमारे यहाँ पे बिहार के और उड़ीसा के, मध्य प्रदेश के लोग आकर के नौकरी नहीं करते हैं और हमारे यहाँ के जो लोग हैं बाहर जा कर के दिल्ली हो, मुंबई हो, तमिलनाडु हो, वहाँ जाकर धक्का नहीं खाता। ये मेरा पहला मुद्दा है। दूसरा, अगर जनता का इच्छा नहीं है कंपनी को ज़मीन देना तो वो ज़मीन को छीन नहीं सकता है। जो मेरा विधायक बनने के बाद में जो मेरा ताकत रहेगा उसको मैं प्रयोग करके मैं जनता के हक और अधिकार, क्योंकि जनता जो ज़मीन का मालिक होते हैं वो जनता होते हैं। हमारे पुरखों ने उसको जंगल को काट करके, उसको सींच करके, उसमें उर्वरक डाल करके उसको उपजाऊ बना हुआ है, तो ऐसे ही हम इसे किसी नहीं जाने देंगे। क्योंकि जो मेरे ताकत रहेगा उसको हम प्रयोग करेंगे और जो मेरे ताकत से बाहर रहेगा उसके लिए हम सांसद महोदय के रिक्वेस्ट करेंगे, उनके बार बार उनको रिक्वेस्ट करेंगे कि जनता के अधिकार के लिए आ, कोई भी गलत कदम ना उठाया जाए, जनता के अधिकार को सुरक्षित रखा जाए। और अगर ज़मीन नहीं देना चाहता है, चूँकि जिस प्रकार से लोगों का किसी वस्तु से प्यार होते हैं उस टाइप से जनता को अपना ज़मीन से भी प्यार होता है। अगर कोयला अगर ज़रूरी है तो उसके हम वैकल्पिक तौर पे भी हम ऊर्जा कर सकते हैं। पवन ऊर्जा हो गया, सौर ऊर्जा हो गया, हाइड्रो ऊर्जा हो गया, एटॉमिक ऊर्जा, हम उस ओर क्यों नहीं बढ़ रहे हैं? हम क्यों केवल कोयले पर ही पड़े हुए हैं? इसका मतलब एकमात्र है कि हम बच्चे को एजुकेशन नहीं दे पा रहे हैं, शिक्षित नहीं कर पा रहे हैं। अगर हम उनको शिक्षा कर दे देंगे, आज हम लोग बोलते हैं कि जापान हमारे से पचास साल आगे है, तो वो उन्होंने अपने बच्चों को शिक्षा दिया, नए नए टेक्निक लाया। तो उस टाइप से अगर हम भी अगर स्कूल को अच्छा करते हैं, अस्पताल को अच्छा करते हैं, तो हमारे बच्चे भी जो हैं स्वस्थ होंगे और अच्छा अच्छा टेक्निक लाएंगे, तो हम केवल कोयला पर निर्भर नहीं रहेंगे। और फिर कोयला
लेकिन सरकार कहती है कि देश के विकास के लिए कोयला जरूरी है और आप उसी के खिलाफ लड़ रहे हैं।
हम मानते हैं चूंकि कोयला अगर हम लगातार इस टाइप से अगर दोहन करते रहें तो एक दिन ये कोयला समाप्त हो जाएगा, उसके बाद क्या करेंगे? तो मुझे उसके लिए अभी से वैकल्पिक ऊर्जा पे और वैकल्पिक जो वस्तुएं होते हैं उस पर ध्यान देना पड़ेगा, जिसमें बिल्कुल सरकार नहीं ध्यान दे रहे हैं। केंद्र के सरकार हो या राज्य के सरकार हो, उन लोगों का एकमात्र उद्देश्य होता है कि किस प्रकार से हम सत्ता में बने हुए रहें, जनता में कैसे समृद्धि आएगा, जनता में कैसे नया सोच आएगा, इसके ऊपर कोई ध्यान नहीं दे रहा है।
तीसरा क्या काम रहेगा?
जो भी हमारे यहाँ पे भ्रष्टा कमीशन खोरी है उसे समाप्त करना है। क्योंकि अभी
वो तो आप अभी भी कर सकते हैं, बिना विधायक रहे बने भी किया जा सकता है।
मैं मानता हूं कि लेकिन उस समय मेरे पास इतना पावर रहेगा कि अगर कोई पकड़ा जाता है तो उसको मैं सस्पेंड कर सकता हूं। क्योंकि अभी कोई भी टेंडर निकलता है, सरकारी टेंडर, उसमें 35 से 40 परसेंट केवल काम होते हैं और बाकी 60 से पैंसठ परसेंट कमीशन खोरी में चला जाता है। उसमें कमीशन लेने वाले विधायक होते हैं, बीडीओ होते हैं, सीओ होते हैं, दरोगा होते हैं, कर्मचारी होते हैं। तो ये सारा जो काम है वो सब प्रतिशत काम होना चाहिए। उससे क्या होगा कि मेरा गुणवत्ता वाला काम होगा और दोबारा काम को हमको तुरंत नहीं करना पड़ेगा। लेकिन अभी काम घटिया होने की वजह से, काम कम गुणवत्ता होने की वजह से मात्र पाँच साल में टेंडर निकाल दिया जाता है। और
तो आप तो पूरे सिस्टम को चैलेंज कर रहे हैं फिर।
मैं पूरा सिस्टम को चैलेंज नहीं कर रहा हूं, मेरा जो विधानसभा के अंतर्गत में पावर रहेगा उसी का।
हाँ, वो विधानसभा की सिस्टम की बात कर रहा हूँ। अगर एक विधानसभा में अगर हम ब्लॉक की बात करें तो आपने पूरे सिस्टम को करप्ट बता दिया और पूरे सिस्टम को चैलेंज कर दिया आपने,
सर मैं अगर एक मैं अब सर ये मैं नहीं बोलता हूं, ये जनता बोलते हैं, और उस चीज को हमको समाप्त करना है। क्योंकि सर मैं बड़कागांव अपने विधानसभा में अपना ताकत को प्रयोग करके मैं सवाल करता हूँ, यहाँ से और विधानसभा में मैसेज जाएगा, पूरा झारखंड में मैसेज जाएगा कि अगर ये चीज़ बड़कागांव हो सकता है तो ये चीज़ और जगह हो सकता है।
तो पॉसिबल है लगता है आपको?
और अभी मैं केवल इतना ही सोचता हूँ कि बड़कागांव मेरा विधानसभा जो अट्ठासी पंचायत आते हैं वो ठीक कर लें, उसके बाद हम लोकसभा के बारे में सोचेंगे, उसके बाद फिर हम झारखंड के बारे में सोचेंगे। अगर हम अपना घर में ही ठीक नहीं कर पा रहे हैं आ, तो हमको झारखंड और फिर पूरा लोकसभा सोचने का कोई अधिकार नहीं है और कोई मतलब ये इसका कोई मीनिंग नहीं होते हैं। चौथा मेरा जो काम रहेगा सर कि स्कूल जो है, चूँकि हमारे यहाँ पे गरीबों की संख्या ज़्यादा है, इसके वजह से सरकारी स्कूल आश्रय स्थल होते हैं, तो सरकारी स्कूल का व्यवस्था अच्छा होना चाहिए। हम
तो अभी अभी व्यवस्थाएं नहीं है सरकारी स्कूल की, ठीक?
सर अगर सरकारी स्कूल की व्यवस्थाएं होते हैं तो लोग महंगा पैसा दे करके और अपना आर्थिक स्थिति खराब करके और प्राइवेट स्कूल में बच्चे को नहीं भेजता। आ, मैं ये नहीं बोलता हूँ कि मैं सब कुछ चेंज कर दूंगा, लेकिन हाँ इतना जरूर है कि एक सीनियर टीचर का पैनल बना करके आ, जो भी स्कूल में कमियां हैं, क्योंकि हमारे पास बिल्डिंग है, हमारे पास टीचर हैं, उसमें क्या क्या कमी है उस कमी को दूर करके नोट करके जो जांच कमेटी होगा वो देगा और उसमें हम कुछ धन लगा करके और उसको बेटर कर देंगे, अच्छा कर देंगे, उसका रंग पेंट कर देंगे और मुझे लगता है कि फिर पढ़ने वा, पढ़ने वाला को भी और पढ़ाने वाला भी मन लगेगा।
लोग पूछेंगे कि पहले विकास जी कहाँ पढ़ाते हैं अपने बच्चे को?
आ, सर अगर यदि मैं आ, उस टाइप के अगर व्यवस्था कर लेता हूं तो मेरा बच्चा भी वहीं पढ़ेगा।
अभी फिलहाल आपके बच्चे कहाँ पढ़ते हैं?
सर मेरे बच्चे अभी बहुत छोटे हैं, वो स्कूल नहीं जाते हैं।
अच्छा। अच्छा, स्कूल नहीं जाते, लेकिन फिर भी अगर मौका मिले, अगर बच्चे बड़े हो जाएंगे तो क्या सरकारी स्कूल में पढ़ाना फेवर करेंगे?
एकदम व्यवस्था को मैं चेंज करके अपने बच्चों को मैं सरकारी स्कूल में पढ़ाऊंगा।
चलिए, और क्या अगर है, अगर ऐसे अस्पताल,
अस्पताल जो है सर, अस्पताल जो है, चूंकि गरीबों का जो आश्रय स्थल होते हैं, सरकारी अस्पताल होते हैं, तो वो सरकारी अस्पताल का व्यवस्था दुरुस्त होना चाहिए।
अभी आपने सरकारी सरकारी हॉस्पिटल की व्यवस्थाएं देखी हैं?
सर हम जितने भी हैं उतना पर्याप्त नहीं है, उसे हमको बढ़ चढ़ के काम करना पड़ेगा। वहाँ हमेशा डॉक्टर होना चाहिए।
तो अभी आप एक तरफ स्थानीय विधायक कह रही हैं कि हॉस्पिटल्स ऐसे हैं जहां पे नॉर्मल इलाज हो सकता है, और एक तरफ आप कह रहे हैं कि अभी कुछ भी व्यवस्थाएं नहीं है।
सर इतना मान लीजिए कि अगर यदि सारा व्यवस्था सरकारी अस्पताल में होते हैं तो लोग प्राइवेट में जाकर के अपना पैसा नहीं लुटाते हैं। सर ऐसा स्थिति आता है कि प्राइवेट में लोग जा करके अपना जमीन बेच करके और इलाज करवाते हैं, तो कहीं ना कहीं ये आपका करप्शन दिखाता है। और केवल शिलान्यास से होने से और केवल पेपर में होने से नहीं, वो ज़मीन पे दिखना भी चाहिए। तो सरकारी अस्पताल जो है आश्रय, उसको हमको व्यवस्था को दुरुस्त करना है, क्योंकि अभी अगर किसी व्यक्ति का बीमार होता है, उसको पैसा ना हो इलाज करने के लिए, तो वही बोलता है कि हमको ज़मीन बेचना पड़ेगा। और जिसके पास ज़मीन नहीं हो वो भगवान भरोसे रहता है, बोलता है कि भगवान ही बचाएगा, नहीं तो फिर हम स्वर्गवासी हो जाएंगे। ये व्यवस्था होनी चाहिए, क्योंकि जितने भी विकसित देश हैं, जहाँ तक मैं उन लोगों को पढ़ पाता हूँ, समझ पाता हूँ, कहीं कहीं जाने का अगर मौका भी मिलता है तो देखता हूँ कि वहाँ के जो शिक्षा होते हैं, वहाँ के स्वास्थ्य होते हैं, बिल्कुल निःशुल्क होते हैं। तो फिर क्यों ना हम उस चीज़ को करें।
तो यहाँ पे निःशुल्क दिया जा रहा है, राशन दिया जा रहा है निःशुल्क, बिजली अभी फ्री बांटी जा रही है 200 यूनिट, और क्या चाहिए?
निःशुल्क सर, अगर आप राशन की बात बोलते हैं तो एक व्यक्ति को पाँच किलो राशन मिलता है। उस हिसाब से अगर हम मार्केट को रेट देखें तो तीस पच्चीस डेढ़ सौ रुपया होता है। एक दिन में पाँच रुपया केवल मिल रहा है। क्या एक व्यक्ति केवल एक दिन के लिए पाँच रुपया लायक ही है? मुझे उसको राशन अगर नहीं भी देंगे चलेगा, अगर उसको हम एक हज़ार का एक दिन का रोजगार प्रोवाइड करवा दें तो वो पाँच रुपया का जो राशन है, पाँच किलो राशन वो खुद से खरीद सकता है। तो ये सब लुभावन वाली चीज़ें हैं और जनता को ठगने वाली चीज़ें हैं। जनता के जेब में कैसे पैसा आवे, जनता कैसे मजबूत होवे, इस पर सरकार काम नहीं कर रही है। बस कैसे हम सत्ता में बने हुए रहें, किस प्रकार से लोग को लोभ लालच दे दें, उस उसी के लिए सरकार काम कर रही है। और सर, जिस प्रकार से यहाँ पे कंपनी के जिधर अधिकारी लोग रहते हैं, जैसा उन लोग को सड़क बना हुआ है उसको उन लोग के लिए, और जिस प्रकार से उन लोग का बिजली रहता है, उस टाइप के बिजली और सड़क हर जनता को मिलना चाहिए। हमारे विधानसभा में साढ़े छः लाख लोग रहते हैं, वो सब वो, हद, वो उस चीज़ का हक का अधिकार है।
तो अभी तो उद्घाटन किया गया, जो 24 घंटे बिजली रहने का दावा किया जा रहा है, अभी उद्घाटन कुछ दिन के बाद वो बन जाएगा, उसके बाद 24 घंटे बिजली सबको मुहैया करा, करा दी जाएगी।
सर, जब चुनाव आते हैं तब इन लोग ढेर सारा बातें करता है, वादा करता है और फिर पाँच साल भूल जाता है। अगर व्यवस्था सब कुछ दुरुस्त रहता, बिजली के व्यवस्था सब कुछ और ये रहता, तो लोग इतना परेशान नहीं होते। क्योंकि बिजली से मेरा केवल घर का बल्ब नहीं जलता है, बल्कि किसान का किसानी भी होता है। जिस अन्न को हम लोग खाते हैं, व्यक्ति के पास कितना पैसा हो जाए, लेकिन वो किसान का अन्न ही उसको खाना पड़ेगा।
तो लेकिन अगर ये सब व्यवस्थाएं ठीक रहती तो आपको चुनाव में आने की जरूरत नहीं पड़ती।
अगर सर ये सब व्यवस्था ठीक रहता तो सच में रियल में चुनाव नहीं आता। लेकिन मैंने जब घूम करके देखा तो लोग इतने त्रस्त हैं, इतना गरीब हैं, लोग इतने भ्रष्टाचार से परेशान हैं, और ब्लॉक में जितना कमीशन देना पड़ता है लोग को, लोग को अब लगता है कि अब एक ईमानदार विधायक होना चाहिए। और हमको लोग यहाँ तक बोल दिया कि जो दस फॉर्चूनर से आता है वो विधायक हमको नहीं चाहिए, क्योंकि उन लोग के मन में ये चीज़ आ चुका है कि अगर दस फॉर्चूनर से कोई आता है तो वो हमसे या लूट चुका होगा या तो फिर बाद में लूटेगा। इसीलिए अब हमको लोग पसंद करने लगे हैं, क्योंकि मैं साधारण तरीके से जाता हूं और लोगों के बीच में घुल मिल लेता हूं और उनके घर के खाना खा लेता हूं, उनसे बैठ के बातें कर लेता हूं कि आपकी समस्या क्या है, आपको किस टाइप के विधायक चाहिए, और उस चीज़ में मैं परफेक्ट बैठता हूं।
एक तरफ पढ़ी लिखी आईएएस की तैयारी छोड़कर, यूपीएससी की तैयारी छोड़कर वकील हैं, चुनाव मैदान में उतरी थी पहली बार, विरासत में उनको राजनीति मिली, जीत गई।
दूसरी तरफ BJP के प्रत्याशी हैं, एनडीए प्रत्याशी हैं श्री रोशनलाल चौधरी जी, वो भी लगातार पंद्रह साल से मेहनत कर रहे हैं उन दिग्गजों के सामने। और तीसरे की बात करें तो झारखंड में अगर एक jbkss जो JLKM के नाम से जानी जाती है, जयराम महतो की पार्टी, उनके सामने है baleshwar mahto। इन तीनों के सामने अपने आप को आप कहाँ देखते हैं? क्या इन तीनों के सामने आप अपने आप को टक्कर दे पाएंगे इनको?
सर, मैं पहले ही बता चुका हूं कि बड़कागांव के चुनाव हो रहे हैं, वो दो तरफा हो चुका है। पहला, लोग उसको देखना पसंद नहीं करते हैं जो कंपनी के स-, जो कंपनी के साठ गांठ से प्रत्याशी लोग चल रहे हैं।
किसको? तो किसको आप बोल रहे हैं कि जिसको साठ गांठ से चल रहे हैं?
सर, आप लोग जिनको नाम ले रहे हैं,
किनका नाम लिया हमने? हमने तो सबका नाम लिया।
आ, उन लोग के बारे में कंपनी साथ में क्या साठगांठ चलते हैं या फिर या, या कोलवरी खुलवाने में किस प्रकार से उन लोग को योगदान रहा है, और जो अपने आप को क्रांतिकारी कहते हैं या फिर अपने आप को शिक्षित कहते हैं, आ, उन लोग को जनता इस टाइप से निराशा नहीं करता।
तो हमने तो सबका नाम लिया, मतलब आप सबको कह रहे हैं? आप नाम लेने से क्यों बच रहे हैं? हमने कहा तीन प्रत्याशी हैं आपके सामने। वर्तमान में Congress विधायक amba prasad, BJP से रोशनलाल चौधरी जी हैं, इधर अगर हम jbkss की बात करें तो बालेश्वर कुमार महतो जी हैं। तो क्या आप ये आरोप लगा रहे हैं कि तीनों ही कंपनी से साठगांठ करके चलते हैं?
सर, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये जनता बोल रही है कि अब हम लोग को वो प्रत्याशी चाहिए जो कंपनी के बिल्कुल विरुद्ध खड़ा हो, और हमें वो प्रत्याशी नहीं चाहिए, हमें वो विधायक नहीं चाहिए जो कंपनी के साथ में साठगांठ किया हो।
हम्म, क्या बोल रही है जनता? अच्छा,
तो इसीलिए मुझे जनता चुनेगा, क्योंकि मैं ये चीज़ को घूम घूम के जनता को बता रहा हूँ कि आपके हक और अधिकार के लिए कौन लड़ सकता है। जो कंपनी से साठगांठ किए होते हैं वो कभी वो कंपनी का हमेशा फेवर करेंगे। जनता का जो, अ, मूलभूत चीज़ें हैं वो उसके लिए महत्व नहीं रहता है।
तो इन तीनों के जगह पे आप प्रबल दावेदार अपने आप को मानते हैं?
सर, मैं मानता हूं कि इन लोग इतना धन बल मेरे पास नहीं है, लेकिन मेरा हौसला इन लोग से कहीं बुलंद है और मैं अपने सरजमी पे चुनाव लड़ रहा हूं। और मैं आपको हम बताता हूं कि मैं जीवन में कभी भी किसी दूसरा के धरती पे चुनाव नहीं लड़ने जाऊंगा। और अगर वर्तमान विधायक अगर यदि काम किए होंगे जनता के लिए तो लोग उनको वोट करेगा, और अगर नहीं किए होंगे तो जनता मुझे वोट करेगा।
लेकिन
और बात रही तीसरा प्रत्याशी के, तो मैं बता दे रहा हूं कि, आ, अभी जिस तरह से चुनाव में आए हैं वो, और कंपनी को किस टाइप से योगदान रहा है खुलवाने में, या फिर किस टाइप से जनता के अधिकार के लिए लड़े हैं, या फिर समाज को क्या दिए हैं। चूँकि वोट यहाँ सर जो होते हैं वो आप जब जन्म लेते हैं और जन्म से आपका आज तक का कुंडली लोग देखते हैं कि इस दौरान आप कितना लोग को मदद किए हैं, आप कितने लोग से जुड़े हैं, आप कितने लोग को फायदा पहुंचाए हैं, आप कितने लोग को नुकसान पहुंचाए हैं, और ये सारा कुछ देख करके जनता वोट करती है। केवल धन बल से अगर चुनाव जीता जाता तो मुझे लगता है कि जितने कॉर्पोरेट फैमिली हैं वही लोग घर से केवल सांसद विधायक होते हैं। लेकिन हमारे ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं कि जो गरीब तबका के लोग भी जो मोटरसाइकिल से प्रचार करके, अ, अकेले प्रचार करके भी चुनाव को निकाले हैं, जीते हैं। इसका मध्य प्रदेश में हम लोग जीता जागता उदाहरण देखे हैं कि मोटरसाइकिल से घूम घूम करके और चुनाव निकाले हैं। ऐसा नहीं था कि वहाँ पे BJP या Congress का दिग्गज लोग नहीं होगा चुनाव लेने के लिए, या फिर जैसे बड़कागांव पैसा बहा रहा है उस टाइप से पैसा नहीं बहाया होगा। लेकिन, अ, जनता से जुड़िएगा तो निश्चित रूप से आशीर्वाद मिलेगा और मुझे लगता है कि मुझे इस चीज़ का आशीर्वाद मुझे मिलेगा।
इस इंटरव्यू देखने के बाद लोग कहेंगे विकास जी तो बड़े-बड़े दावे कर रहे हैं और वादे भी कर रहे हैं, लेकिन खुद विकास जी कितने पढ़े लिखे हैं?
आ, सर आ, मैं 2015 के आनंदा कॉलेज का टॉपर हूँ और बंसीधर रुखियार सर जो इतिहास के विद्वान हैं, कई किताब लिख चुके हैं, उनका देख रेख में मेरा शिक्षा हुआ। मैं जेपीएससी में भी इंटरव्यू तक पहुंच चुका हूं। तो उस हिसाब से मेरे पास इतने सारे तकनीक है, मेरे पास इतने सारे प्लान है कि मैं बड़कागांव को विकसित बना सकता हूं और यहाँ पे सबको रोज़गार प्रोवाइड करवा सकता हूँ। क्योंकि मैं बड़कागांव को विकसित करने के लिए मैं अकेला नहीं रहूँगा, मेरे साथ में बीडीओ रहेंगे, सीओ रहेंगे, दरोगा रहेंगे, कर्मचारी हैं, मुखिया हैं, सरपंच हैं, जिला परिषद है, प्रमुख हैं, इतने सारे लोग हैं। और इतने सारे लोग के मुखिया होते हैं विधायक। अगर विधायक अगर बढ़िया से काम करे तो मुझे लगता है कि सब लोग ईमानदारी से काम करेंगे और फिर क्षेत्र का मेरा जो है पूरा झारखंड में एक उदाहरण दिया जाएगा। और लोग को जब ये चीज़ आदत लग जाएगा कि हमें काम कैसे करवाना है और हमारा क्षेत्र का विकास कैसे करना है, तो लोग भी बढ़ चढ़ करके भाग लेंगे और लोग भी अपना हक और अधिकार के लिए आगे आएंगे।
लेकिन एक लास्ट सवाल, जनता आपको जो देख रही है क्यों आपको वोट करेगी और आप उनसे क्या कहेंगे लास्ट?
मैं जनता से यही अपील करूंगा कि मैं एक गरीब किसान मजदूर का बेटा हूं और मुझे लोग वोट करें ताकि मैं लोगों का जो इच्छाएं हैं और जो उनका आशाएं हैं उसको पूरा कर सकूं। और एक पढ़ा लिखा उम्मीदवार होने के नाते, चूँकि मैं मेरे पास धन बल की नहीं है, इसीलिए मैं BJP, Congress और अन्य पार्टियों के जैसा दिखावा नहीं कर रहा हूं, लेकिन घूम घूम करके सबसे वोट मांग रहा हूं। और अगर एक बार आशीर्वाद मुझे देते हैं तो मैं कभी भी किन्हीं को नाराज़ नहीं होने दूंगा। अगर यदि मैं आप लोग के विश्वास पर खरा नहीं उतरूंगा तो आप लोग मुझे अगले बार वोट मत कीजिएगा, लेकिन एक बार नया को मौका मिलना चाहिए। और लास्ट में यही बोलूँगा सर कि हमारा जो पार्टी है मतदाता पेंशन की बात करता है, क्योंकि वो सोचता है पार्टी की, और मैं भी सोचता हूँ कि जो दिन दोपहर हम खड़ा होकर के वोट करते हैं उनको भी कुछ पैसा मिलना चाहिए। अगर एक मतदाता को अगर पाँच हज़ार रुपये मिलता है और घर में दो वोटर हैं तो दस हज़ार रुपये मिलता है, तो उनका घर का आर्थिक स्थिति कुछ तो अच्छा होगा कम से कम हर महीने।
हर महीने।
मैं पैसा नहीं मांगता अगर हमारे पास, हमारे सरकार के पास पैसा नहीं रहता, लेकिन जब मंत्री, आईएएस, आईपीएस के यहाँ जब छापा पड़ता है तो उन लोग पास में अरबों खरबों रुपया निकलता है। तो केवल वो पैसा पे केवल उन्हीं का अधिकार नहीं है, वो पैसा पे जनता का भी अधिकार होना चाहिए। और अभी विपक्ष लोग पे छापा पड़ रहा है, सौ अरबों खरबों रुपया निकल रहा है। जिस दिन सत्ता पक्ष के में छापा पड़ेगा उस दिन तो हमको लगता है भारत के जितने नोट गिनने वाले मशीन है वो सब मशीन फेल हो जाएगा। और वो पैसा पर केवल नेता, केवल आईएएस, केवल आईपीएस या बड़े अधिकारी हैं, केवल उनका अधिकार होना चाहिए। वो पैसा पर जनता पर अधिकार, जनता का भी अधिकार होना चाहिए और उसको हम जनता के हक के लिए हमेशा लड़ते रहेंगे। और मैं उस भूमि से आता हूँ, गोंदलपुरा भूमि से, जहाँ हम लोगों ने आज तक कंपनी को रोक करके रखा है, एकता बना करके। चूँकि मेरा मानना है कि कंपनी बोलता है कि हम सारा सुविधा देंगे, लेकिन हम लोग का एक ही प्रश्न होते हैं कि जहां आप कंपनी खोले हैं क्या वहां लोग को सुविधा दिए हैं? आज वहां के लोग दर दर के ठोकर खा रहे हैं, अपना विस्थापन का फायदा नहीं ले पा रहे हैं, उन लोग को कंपनियां के बाहर धरना देने का इजाज़त नहीं आता है। तो फिर मैं अपना ज़मीन तुमको क्यों सौंपूं, क्योंकि मुझे तुम्हारा ज़रूरत नहीं है।
चलिए, फिलहाल Barkagaon vidhansabha से एक ऐसा प्रत्याशी जो अस्पताल की बात करता है, शिक्षा की बात करता है और एजुकेशन की बात करता है, मेडिकल की बात करता है, खेलकूद की बात करता है और मतदाता पेंशन की बात करता है। ऐसा प्रत्याशी अब तक हमने इस चुनाव कवरेज में नहीं देखा है। फिलहाल विकास कुमार महतो जी हैं और घूम घूम कर लोगों से मांग रहे हैं वोट कि हमें एक बार इस बार जिताइए। देखना दिलचस्प होगा कि क्या इन दिग्गजों के सामने एक नौजवान टिक पाता है या नहीं। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। आप हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। फिलहाल अभी समय आपके पास बहुत कम था, आपने समय निकाला, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।